नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy 2.0 पर। मैं हूं Ankit Avasthi. आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे सेशन पर चर्चा करने के लिए जो ये दिखाने के लिए पर्याप्त है कि भारत ने जिस प्रकार से दुनिया की मदद की, चाहे गेहूं पहुंचाकर हो, चाहे शुगर पहुंचाकर हो, चाहे चावल पहुंचाकर हो, उसकी एक सीमा होती है और वो सीमा यानी उसकी लिमिट आ चुकी है। लिमिट ये है कि भारत ने अभी थोड़े दिन पहले तो गेहूं के एक्सपोर्ट पर बैन लगाया था, अब तुरंत उसके बाद ही चावल के एक्सपोर्ट पर भी बैन लगा दिया है। क्या है ये पूरी खबर, आइए विस्तार से हम इसको जानने का प्रयास करते हैं। जैसा कि आप सभी यहाँ पर स्लाइड्स के माध्यम से लिखा हुआ देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आज से लगभग दो महीने पहले 14 मई के दिन ये न्यूज़ पढ़ाई थी। और वो क्या पढ़ाया था, मैंने आपसे कहा था मैंने आपसे कहा था कि India ban wheat export with immediate effect. आप यहाँ पर न्यूज़ देख सकते हैं, ये 14 मई की न्यूज़ है कि हमने wheat export बैन कर दिया था। मेरी क्लास की न्यूज़ है, मैंने क्लास के अंदर से स्क्रीनशॉट लिया है, है ना। अच्छा, इसके साथ साथ आपने देखा होगा तो india ने जो है ना वो शुगर के एक्सपोर्ट पर भी बैन लगा दिया था 25 मई को। यानी कि india जो है वो यूक्रेन संकट से उत्पन्न हुआ जो खाद्यान्न संकट है उसकी पूर्ति करने में लगा हुआ है, और उसी की पूर्ति के चलते हुए हमने पहले तो गेहूं के एक्सपोर्ट पर बैन लगाया, क्योंकि हमारी अपनी आवश्यकताएं भी हैं, क्योंकि हम सारा की सारा गेहूं एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। ठीक उसी प्रकार से हमने शुगर के एक्सपोर्ट पर भी बैन लगाया। अगेन वही वाली बात है कि जितनी लिमिट थी हमने उतना एक्सपोर्ट किया। अब उसी के तुरंत बाद india ने अब क्या किया है, india ने बैन कर दिया है ब्रोकन राइस को एक्सपोर्ट करना। अब ब्रोकन राइस का मतलब एक तरह से किड़की अनाज समझ लीजिए। अब किड़की का मतलब देखिए, बासमती चावल जो है ना, जिसको आप एक तरह से लंबा चावल कहते हैं, सूंघने में जिसमें एक विशेष प्रकार की खुशबू यानी अरोमा होती है, उस चावल के अतिरिक्त एक और चावल जो कि साइज में थोड़ा छोटा होता है, दानेदार होता है, उसको ब्रोकन राइस के रूप में समझते हैं। यानी कि एक प्रकार से वो समझिए कि जो सामान्यतया घरों में खाने के लिए मिलता है, सरकार के द्वारा वितरित किया जाता है, that is broken rice. तो उसके एक्सपोर्ट के ऊपर बैन लगा दिया है और 20% ड्यूटी लगा दी है नॉन बासमती राइस के ऊपर। मतलब अगर हमने एक्सपोर्ट किया तो 20% हमको टैक्स एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। अब अगर आपने 20% टैक्स बढ़ा दिया तो एक्सपोर्ट के समय दिया गया जो टैक्स है ना, उसकी वजह से जो व्यक्ति उसको मंगा रहा है उसके लिए वो महंगा पड़ेगा। स्वाभाविक सी बात है कि वो india की जगह और कोई जो दूसरा एक्सपोर्टर है उससे जाकर के लेने की कोशिश करेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं centre ban broken rice export abnormal increase है ना। तो इस वजह से हम अब सवाल ये बनता है कि india ने अल्टीमेटली ऐसा किया तो किया क्यों, हमने एक्सपोर्ट बैन क्यों किया। आप यहाँ पर देख सकते हैं india रेस्ट्रिक्ट rice export, सब जगह ये न्यूज़ छाई हुई है। तो इसके पीछे का बड़ा कारण क्या है, तो हम उसके बारे में बात करते हैं। साथियों, यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सरकार के द्वारा एक डेटा प्रकाशित किया गया और उस डेटा के अंदर ये जानकारी एक नोटिफिकेशन के माध्यम से दी गई। जब जानकारी निकाली गई तो पता चला कि सरकार हर बार की तरह इस बार भी ये चेक करना चाह रही थी कि खरीफ की फसल का कितना ज़्यादा प्रोडक्शन होने वाला है, है ना। मानसून आया, मानसून मतलब बारिश आई, बारिश के बाद में हमने फसलें बोई, फसलें जो बोई वो खरीफ के सेक्शन के अंदर फसलें थी। तो जो खरीफ की फसलें हमने बोई वो फसलें कितनी ज़्यादा एक्सपो मतलब पैदा की जा रही हैं, उसका कैलकुलेशन लगवाया। अब तक लग जाना चाहिए था टेक्निकली, आज आप सितंबर में हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि अगस्त तक सारी बारिश की वजह से जो पौधारोपण होना था वो हो लिया। अब उसके बाद एनालिसिस किया गया, ये चेक किया गया कि भारत ने जितना पहले गेहूं मतलब चावल बोया था उतने ही खेतों में बोया है या उससे कम में बोया है। तो पता चला कि india ने तुलनात्मक रूप से इस बार चावल की पैदावार कम जगह पर की है। जब कम जगह पर की है तो लगभग 6% ऐसा प्रोडक्शन है जिसकी जो कि प्रभावित होने वाला है, यानी कि उस प्रोडक्शन के ऊपर दिक्कत आ जाएगी। इस वजह से भारत ने भविष्य के लिए कि भविष्य में हमारे देश के अंदर चावल की कमी ना रह जाए, इसलिए अभी से ही प्रोडक्शन पर रोक लगा दी है, ठीक है ना। तो India has ban export of broken rice and increase 20% duty, ये हमने आपको बता दिया। और ये कहा गया है कि ये 15 सितंबर तक, अब मान लीजिए अचानक आदेश आया और आदेश के आते ही हमने एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया, तो जिनका माल ऑलरेडी कंटेनर में भर चुका है उनका माल जाएगा या नहीं, जिनके ऑर्डर हो चुके हैं ना वो 15 सितंबर तक डिलीवर किए जाएंगे, ठीक है। तो हमने अभी तक india ने अपना जो एक्सपोर्ट है वो 2021 में अपने हाइट पर टच कर दिया था। हमने 21.5 मिलियन टन राइस जो है वो एक्सपोर्ट किया है। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि india ने जो राइस एक्सपोर्ट किया है वो दुनिया में सबसे ज्यादा है। india दुनिया में सेकंड हाईएस्ट राइस प्रोड्यूसर है और फर्स्ट लार्जेस्ट राइस एक्सपोर्टर है। और india ने अकेले ने इतना राइस एक्सपोर्ट किया जितना इसके बाद में आने वाले जो 2, 3, 4, 5 हैं, यानी कि थाईलैंड, वियतनाम, पाकिस्तान और यूनाइटेड स्टेट्स, ये चारों मिलकर जितना एक्सपोर्ट करते, india ने अकेले ने उतना एक्सपोर्ट कर दिया है। india जो कि बिगेस्ट राइस कंज्यूमर है चाइना के बाद, इसने मार्केट शेयर 40% ग्लोबल राइस ट्रेड का पकड़ लिया। यानी दुनिया का 40% गेहूं जो है उसका व्यापार, चावल जो है उसका व्यापार कौन कर रहा है? india कर रहा है, ठीक है। तो आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं india का जो राइस है वो 150 देशों में भेजा जाता है। आप इससे अंदाजा लगाइए, india ने एक बार पहले भी इसी प्रकार से राइस के एक्सपोर्ट पर बैन लगाया था। वर्ष 2007 में दुनिया भर के अंदर महंगाई बढ़ गई थी। आप यहां पर न्यूज देख सकते हैं, when India ban export in 2007 global price shot to new peak. उस वजह से जो ग्लोबल प्राइसेस हैं वो एकदम नई ऊंचाइयों तक पहुंच गए थे वर्ष 2007 में। तो यानी ये दर्शाता है कि india का प्राइस जो है ना वो बहुत मैटर करता है। अगर हमने अब एक्सपोर्ट पर बैन लगाया है तो दुनिया भर में गेहूं का संकट उत्पन्न होगा। india ने ऐसा क्यों किया? लगभग 6% यानी 5.62% हमने इस बार गेहूं का, सॉरी चावल का जो कल्टीवेशन है वो तुलनात्मक रूप से कम किया है। इस वजह से ये सारी की सारी चीजें हो रही हैं, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको ये सारी जानकारी समझ में आ गई हो। india ने वर्ल्ड में 21.2 मिलियन टन राइस को एक्सपोर्ट किया 21-22 में, और 3.94 मिलियन टन जो है वो बासमती हमने एक्सपोर्ट किया है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं, ठीक है। तो एक प्रकार से ये समझिए कि दुनिया भर को इस वजह से बहुत ज्यादा दिक्कत होने वाली है।
ब्रोकन राइस इंपोर्ट करने वाले देशों में चाइना का नंबर भी बहुत ऊपर आता है। अब मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, यहां पर आप इसको पढ़ने का प्रयास करिए। ये दुनिया भर के अंदर लीडिंग राइस प्रोड्यूसर्स हैं, यानी कि जिनके यहाँ सबसे ज्यादा राइस पैदा होता है, तो उसमें रचा पैदा होता है चाइना के पास सबसे ज्यादा, नंबर दो पर india के पास, नंबर तीन पर इंडोनेशिया, बांग्लादेश, वियतनाम, थाईलैंड, इस प्रकार से पाकिस्तान भी टॉप टेन में आता है। लेकिन जब बात की जाती है प्रोडक्शन के बाद सेल करने की, तो सेल में सबसे ऊपर आता है india, फिर आता है वियतनाम, फिर थाईलैंड, फिर पाकिस्तान, यूनाइटेड स्टेट्स। आप ऐसे सोचिए कि india ने इन चारों के द्वारा, आप इस प्रकार से देखिए, 18,750 मैट्रिक टन हमने गेहूं एक्सपोर्ट किया है ना। अब आप इस प्रकार से अंदाजा लगाइए, जोड़िए इनको, छह दूनी बारह, चार सोलह, दो अट्ठारह, हमने अकेले ने 18,750 यानी two three four five Vietnam, Thailand, Pakistan, United States, इन चारों के द्वारा जितना गेहूं एक्सपोर्ट किया जाता है उतना हमने अकेले ने कर दिया। अब इस प्रकार से india ने अपने एक्सपोर्ट में यह जो इजाफा देखा है, और हम एक्सपोर्ट किन किन को करते हैं तो उसमें हमारे लिए नीदरलैंड, रशिया, इटली, बेल्जियम और जर्मनी का नाम आता है india के द्वारा गेहूं को एक्सपोर्ट करने में। आप पूछेंगे ये हर साल होता है, कोई नई बात है? नहीं साहब, नई बात है, क्योंकि india ने इस समय मार्केट को फीड कराने के लिए खूब कोशिश की। यही हमारे लिए सबसे बड़ी यूनाइटेड यूनाइटेड नेशन के अंदर जो सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट मेंबरशिप है, उसकी सबसे बड़ी दावेदारी का सवाल क्या बनता है कि india ऐसी क्रिटिकल सिचुएशंस के अंदर जो अपने यहाँ स्टॉक करके रखने वाला अनाज है उसको भी दुनिया को फीड करता है। आप इससे देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2013-14 में जहां भारत ने 2925 मिलियन टन ही एक्सपोर्ट किया था, मिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट किया था, वहीं पर हमने इस बार 6115 मिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट किया है। यह अपने आप में दर्शाता है कि india ने लगभग 100% इंक्रीमेंट अपनी सेल के अंदर किया है। india के द्वारा जिनको एक्सपोर्ट किया जाता है वो मैंने आपको बता दिया है। तो उम्मीद है कि देश के द्वारा अभी तक जितने लोगों की मदद पहुंचाई गई है वो समय के हिसाब से, दुनिया के हिसाब से सही है, लेकिन अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भारत एक्सपोर्ट के ऊपर लगाई गई इस रोक को जारी रखे तब तक कि उसको भविष्य में और संभावनाएं दिखाई ना पड़ जाएं। अभी के लिए इतना ही। सेशन पसंद आया हो तो इसे जरूर साथियों से शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका यूज करके आप पा सकते हैं twenty percent discount in UPSC and SSC, including this आप नेट, गेट या जो भी एग्जाम आप देते हो, कैट का एग्जाम, डिफेंस का एग्जाम, जेई का एग्जाम, जिस भी एग्जाम के आप बैठने वाले हो, यदि वहां Unacademy का आप सब्सक्रिप्शन परचेज करना चाहते हैं तो अंकित टेन से फिलहाल आप 20% डिस्काउंट ऑफर का लाभ ले सकते हैं। यूपीएससी मेंस के अंदर Unacademy के द्वारा फिलहाल में एक टेस्ट सीरीज जारी की गई है, आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।